हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में कुछ इस प्रकार से ईद उल अजहा के लिए ग्रुप पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग देखते रहिए ताकि आप लोग भी इस प्रकार से ईद उल अजहा के लिए ग्रुप पोस्टर बना सको। दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए जो PLP file use हुआ है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन उसमें एक पासवर्ड लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोग को 3 स्टेप में मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए pixel lab application की ज़रूरत पड़ती है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग वहां जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों पोस्टर बनाने के लिए पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट को हम लोग डिलीट कर देंगे। उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में ऊपर की साइड पे 3 डॉट के निशान पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करके ओपन PLP file पे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे PLP पे क्लिक करेंगे, यहाँ एरो के निशान पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमने फाइल को डाउनलोड करके सेव करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग फाइल को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे ईद उल अजहा PLP पे क्लिक करेंगे, ओपन एंड ऐड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके बाद बैक हो जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा PLP file open हो जाएगा। अब इस PLP file में हमको जो भी चेंज करना है वो चेंज करके हम लोग अपना ग्रुप पोस्टर तैयार करेंगे। इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी हमको चेंज करना है उसे डिलीट करके या एडिट करके हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने कुछ फ़ोटो Png लगा रखा है। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये फ़ोटो Png पसंद नहीं है तो इसे डिलीट कर सकते हो और इसकी जगह नई फ़ोटो Png add कर सकते हो। इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी ये फ़ोटो Png है वहाँ पे डिलीट वाले आइकॉन पे क्लिक करके इसको हम लोग डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों प्लस वाले आइकॉन पे हम लोग क्लिक करेंगे, उसके बाद फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे और जहां भी हमने फ़ोटो Png save करके रखा हुआ है उसे हम लोग फ़ोटो Png select कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने लिखा हुआ है आप सभी देशवासियों को ईद उल अजहा की तहे दिल से मुबारकबाद। दोस्तों यहाँ पे जो ईद उल अजहा लिखा हुआ है वो डीजी फॉन्ट है, तो अगर आप लोग के पास इसे भी बढ़िया कोई डीजी फॉन्ट है तो उसे यूज़ कर सकते हो या फिर इसे ही रहने दे सकते हो।
अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने ग्रुप फ्रेम लगा रखा है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना, अपने दोस्तों का, अपने गांव के लोगों का या फिर अपने परिवार के लोगों का फ़ोटो Png ऐड करके अपना ग्रुप पोस्टर तैयार कर सकते हो। इसके लिए प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे और जहाँ भी हमने फ़ोटो Png save करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग फ़ोटो Png को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से दोस्तों मैं कोई भी एक फ़ोटो Png ले ले रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों इसको क्रॉप कर लेंगे जितना भी हमें चाहिए। उसके बाद यहाँ पे ओके वाले आइकॉन पे क्लिक करके इसको ओके कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बड़े वाले बिंदु पे क्लिक करके इसको छोटा कर लेंगे जिससे फ्रेम में सही जगह पे एडजस्ट हो जाए। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो Png ऐड कर दिया है। इसी प्रकार से दोस्तों बाकी की फ़ोटो Png ऐड करके हम लोग अपना ग्रुप पोस्टर तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों इस पोस्टर को हम लोग गैलरी में कैसे सेव करें, इसके लिए शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे। इमेज फॉर्मेट में JPG या PNG select करेंगे, क्वालिटी डायमेंशन में अल्ट्रा सिलेक्ट करेंगे और सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस प्रकार से हमारा पोस्टर गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग को किसी फेस्टिवल का या अपने शॉप का बैनर बनवाना है तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा जिससे आप लोग मोबाइल से ही पोस्टर बना सको। दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद, जय भारत।